सभी तर्सकों के जानकारी के लिए अब हम अब बात करें पावर डिसेंट के तीसरे चरणचा जो की फाइन परफॉर्मेंस सो फार सीमस्ट वी नॉमिनल जी आरुसी चुकि एलस एक्टिवेट किया जा चुका है इसलिए ग्राउंड से कोई कमांडिंग नहीं की जा रही है इस दौरान आपके स्क्रीन के सारे डेटा इसरों के डीप स्पेस नेटवर्प से रियल टाइम में आ रहा है आप देख सकते हैं कि हम लोग लगवग लगवग अपनी यात्रा बीस परसेंट कम्प्लीट करते हैं पावर डिसेंट कि यह सुरुवाद हम कह सकते हैं कि बहुत ही सथी और सथी होई है जिसमें लैंडर अपने बेगमान को अनुमानी तरिक से जगठा रहा है अरुची अभी हम इस डाउंट्रेस को देखते हुए कह सकते हैं कि यह रफ रेकिंट्रेस की सुरुवाद बहुत ही अच्छे तरीके से हुई है आप यह देख सकती हैं कि जो ही प्रोजेक्ट्रेस है उसी पे अपना लैंडर माडूल आगे चलते हुए बढ़ गाया है अभी तक यह देखा जा सकता है कि लैंडर माडूल लगभग लगभग 370 किलोमेटर 36 जिशा में चल चुका है अच्छे यह कर दो तक दो करना सकता है बज्सर्श प्रोजेश कर दो प्रोजेश कर दो है इस लिए ग्राउंड से कोई कमांडिंग नहीं की जा रही है इस दोरान आपके स्क्रीन के सारे डेटा इसरों के डीप इस्पेस नेटवर्ग से रियल टाइम में आ रहा है इस निसम में सेकेंड और थर्ड आडर डाइडेंस पाली नामियल का प्रेव गुवा है जो की इनर्शियल ट्रस्ट और अंगल के हमेशा सुनिश्चित करेगा दूरिं अक्र परे अंगल देन्स इन्छ रहस् दिल्खने अंगला इस प्रेवरीं का झाल बाटन Q. ड्या आ रहाँ में इनूיר न्मेयल लो विए ब्लाइम खिप चुन्ट सिर उन्णाभ सार टे लो चूर्टन जी हाँ, आप अपने स्क्रीन पे देख सकते हैं कि लाइंडर मॉडूल जिसकी शुरुवात में विलोश्टी एक जाप सेसो असी मीटर पर सेकंट ते, लगभग लगभग 1150 मीटर पर सेकंट हो चुकी है, जो की एक बहुत ही मैजिस्टिक शुरुवात कही जा सकती है इस रफ प्रेकिंग फेस के लिए. यहाँ पे मैं आपको यह भी बताते चलूं कि आप अपने स्क्रीम पे देख सकते हैं कि लाइंडर माडूल का आल्टीटूट धीरे धीरे अब दम होता हुआ दिख रहा है और जो की एक्सपेक्टेड भी है. अभी हम बात करें करेंट आल्टीटूट के जो की 28.6 किलो मीटर के आसपास है. इस प्युक्ति पर यही वी देक्सक्ते हैं चंडेंठी लंड़र इमेजर दिसले मेंदर इमेजर इसंतीज मेंजी इसंतीज इंधिए इंधी 月ि इंधार्फेज वेमेंजर केसा थीपार्फ रहीं रматदीजुन है आच सोड़स wil विक्युभwang almost The current altitude is 27 km as can be seen on the screen करीब करीब अपने आधे सफर को पूरा करते हुए इस रफ देकिंग फेज में लाइंडर बहुत ही आगे के तरफ बढ़ते हुए अपने उचाई को घटा रहा है अगर अब बात करें तो लाइंडर की उचाई शंद्रमा के सतह से लगवक 27 km से मीचे हो चुकी है करीब करीब 26-27 km के आसपास है The next phase after the rough breaking phase is the attitude hold phase which will be for a duration of nearly 10 seconds The lander will be oriented such that both the altimeters will be looking exactly towards the moon's surface At the end of this attitude hold phase, height measurement update to navigation system will be given from the laser and car band altimeters Currently we are in the middle of the rough breaking phase जी हाँ, अगर हम घ्यान से देखे तो लगवक्त आच मिनित की आत्रा के बाद लाइंडर अपनी horizontal velocity को लगातार कम करते हुए अपनी उचाई, अभी की उचाई के समय 24-24 km की उचाई पराप्त कर चुका है अब तक के आकड़ी को देखते हुए हम कह सकते हैं कि लाइंडर पूरी तरह से नामिनल है यहाँ पर हम देख सकते हैं कि horizontal velocity की लगातार कम होती हुए दिख रही है अकड़ी बाइब देखती स्क्तॐ प्राप्ति नामिन खर थार्यमटर कम उच्पवा देख घर डाइच्स राम्त कुछ भाइपने को अुछ हुग ठाइब डाइब कर देक पाइब रंग।